हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल HSE study guide में। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Work Permit के बारे में। साथ ही में हम देखने वाले हैं कि ये Work Permit के कितने टाइप्स होते हैं। फिर उसके बाद हम देखने वाले हैं कि इसकी Validity कितनी होती है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि Work Permit यानी कि होता क्या है। Work Permit ये एक रिटर्न रिकॉर्ड होता है जो ऑथराइज पर्सन्स की तरफ से इशू किया जाता है। ये एक ऐसी परमिशन होती है कि इसमें एरिया को डिफाइन किया जाता है और उस एरिया में जो स्पेसिफिक आपको टास्क करना है उस टास्क को आपको एक स्पेसिफाइड टाइम में पूरा करने की ये एक परमिशन होती है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि Work Permit यानी कि क्या होता है। मतलब जब तक आपके पास Work Permit नहीं है तब तक आप कोई भी काम नहीं कर सकते हो। और ये जो Work Permit है ये आपको ऑथराइज पर्सन्स की तरफ से ही इशू होता है। और ये किस लिए इशू किया जाता है? ताकि आपको जिस एरिया में आपको काम करना है उसकी ये एक परमिशन होती है। चलिए अब जानते हैं कि Work Permit के कितने टाइप्स होते हैं। Work Permit जो है उसको थ्री टाइप्स में कैटेगराइज किया गया है और वो डिपेंड होता है कि उसमें नेचर ऑफ हजार्ड्स क्या है। तो सबसे पहला है hot work permit, दूसरा है cold work permit और तीसरा है हाई रिस्क परमिट। तो हॉट वर्क जो परमिट होता है उसका कलर होता है रेड और कोल्ड वर्क जो परमिट होता है उसका कलर होता है ब्लू और हाई रिस्क जो परमिट होता है उसका कलर होता है ऑरेंज। तो आप इजीली इस कलर से पहचान सकते हो कि यह परमिट कौन सा है। तो चलिए अब जानते हैं कि hot work permit में कौन सी एक्टिविटी इन्वॉल्व होती है। तो hot work permit में ऐसी एक्टिविटी इन्वॉल्व है कि जिसमें इग्निशन ऑफ सोर्स हो। एग्जाम्पल है कि वेल्डिंग एक्टिविटी हो, कटिंग एक्टिविटी हो, ग्राइंडिंग एक्टिविटी हो, एक्सेट्रा। तो ये जो सारी एक्टिविटी है ये hot work permit के अंदर आती है। मतलब आपको कोई भी वेल्डिंग का काम करना हो तो उसके लिए आपको hot work permit लेना बहुत ही ज़रूरी है, उसके बगैर आप काम नहीं कर सकते। चलिए अब जानते हैं कि cold work permit जो है उसमें कौन सी एक्टिविटी इन्वॉल्व होती है। कोल्ड वर्क यानी कि ऐसी एक्टिविटी कि जिसमें इग्निशन सोर्स ना हो। एग्जाम्पल के तौर पर स्कैफोल्डिंग हो, एक्सकैवेशन हो, पेंटिंग हो, एक्सेट्रा। तो चलिए अब जानते हैं कि हाई रिस्क परमिट में कौन सी एक्टिविटी इन्वॉल्व होती है। तो उसमें होता है heavy lifting, critical lifting, working on live overhead lines etcetera. तो ये जो सारी एक्टिविटी है ये हाई रिस्क परमिट के अंदर आती है। चलिए अब जानते हैं कि Work Permit की Validity कितने दिनों की होती है। तो सबसे पहले जानते हैं hot work permit के बारे में। हॉट वर्क जो परमिट होता है वो वैलिड होता है 24 आवर्स के लिए, लेकिन उसमें भी कंडीशन है कि इस 24 घंटे में उस एक्टिविटी में कोई भी चेंजेस नहीं होने चाहिए। अगर उसमें कोई भी अगर चेंजेस होते हैं तो ये परमिट वैलिड नहीं रहेगा।
फिर उसके बाद है cold work permit. तो cold work permit की जो Validity होती है वो तीन से सात दिनों की होती है और इसमें भी वही कंडीशन है कि वो जो टाइम पीरियड है Validity का, यानी कि तीन से सात दिनों का, उसके बीच में कोई भी चेंजेस नहीं होने चाहिए। अगर उसमें कोई चेंजेस होते हैं तो ये परमिट वैलिड नहीं रहेगा। फिर उसके बाद है high risk permit. High risk जो परमिट होता है वो वैलिड होता है ओनली सिंगल वर्क के लिए, मतलब एक पर्टिकुलर टास्क के लिए ये हाई रिस्क परमिट इशू किया जाता है। एग्जाम्पल के तौर पर अगर ये लिफ्टिंग एक्टिविटी के लिए इशू किया गया है तो वही एक्टिविटी उस परमिट पे की जाएगी और उसके बाद वो लिफ्टिंग ख़त्म होने के बाद अगर आपको दूसरी लिफ्टिंग करनी है तो उसके लिए आपको दूसरा परमिट इशू करना होगा। तो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आपको पता चल गया होगा कि Work Permit यानी कि क्या होता है, उसके कितने टाइप्स हैं और उस Work Permit की कितनी Validity होती है। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।